तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं samsung के मोबाइल में या Samsung A30s या samsung का कोई सा ही मोबाइल हो जिसमें वन यूआई होगा, उसके अंदर दोस्तों अगर आपको ऐप्स का स्टाइल या बोल सकते हैं icons का डिज़ाइन change करना होता था तो आपको थीम्स डाउनलोड करना पड़ेगा, तो जाके आप उसका change कर पाएंगे। तो मैं आपको एक ईजी स्टेप बताने वाला हूँ जिससे आप ईजिली ऐप्स के जो आइकन है उसका स्टाइल या बोल सकते हैं डिज़ाइन को change कर पाएंगे जैसा आप चाहेंगे थीम्स के हिसाब से। बट पूरी थीम्स को अप्लाई नहीं करेंगे, सिर्फ ऐप आइकन को ही change कर पाएंगे। बहुत ही ईजी स्टेप बताने वाला हूं दोस्तों, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। करना क्या होगा, अपने मोबाइल की जाना है आपको सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा थीम्स का, यहाँ पर जाना है। यहाँ जाने के बाद आप नीचे की तरफ देखेंगे दोस्तों, नीचे की तरफ आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, थीम, वॉलपेपर और icons. आपको यहाँ जाना है icons वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन दिख रहे होंगे, ये फीचर्स वाले देख रहे हैं आप। यहाँ पर कुछ पेड्स हैं और कुछ फ्री हैं। आप देख रहे हैं जो पेड है उनके नीचे आपको दिख रहा होगा यहाँ पर अमाउंट लिखा हुआ है, ये सब पेड वाले आपको दिख रहे हैं। यहाँ पर आपको देखिए कितने सारे आपको मिल रहे हैं। यहाँ आप चाहे फिल्टर लगा सकते हैं, फ्री वाला आप चाहें तो एक एक करके देख सकते हैं। अगर आप यहाँ टॉप पे क्लिक करेंगे तो ऑटो आपको फ्री वाली जो टॉप्स पे आ रही हैं वो सब आपको दिख जाएंगे। आप देख सकते हैं सब टोटली फ्री हैं। इसमें से आपको जोन सी भी अच्छी लग रही है आपको उस पर क्लिक करना है और उसको आपको कर लेना है डाउनलोड। लाइक मैं यहाँ पर गया, यहाँ जाने के बाद आप देखेगा बिफोर you bye, आपको यहाँ पर सैंपल भी दिख रहे होंगे, ये सैंपल आप देख सकते हैं, ऐसा दिखेगा। आपको कर लेना है इसको डाउनलोड। डाउनलोड करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है जितने आपकी नेट की स्पीड आएगी उस हिसाब से हो जाएगा डाउनलोड। ज़्यादा बड़ी एमबी की होती नहीं है। ये जैसे याली मैंने डाउनलोड करा, आप देखेंगे वन पॉइंट फोर एम बी की थी। सिंपली आपको कर लेना है इसको डाउनलोड। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद ये आपसे पूछेगा अप्लाई करने के लिए ऑप्शन, सिंपली आपको उसको कर लेना है अप्लाई और ये पूरा आपका अप्लाई हो जाएगा आइकन। बस दो सेकेंड ही देखिए डाउनलोड हो चुका है। इसके करने के बाद कर लेते हैं अप्लाई। अप्लाई करने के बाद इसको कर दीजिए टोटली अप्लाई। ये एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम लेता है तो थोड़ा वेट करिएगा। ये हो चुका है टोटली अप्लाई। आप देख सकते हैं जो डिफ़ॉल्ट मेरी जो ऐप थी अब पूरी तरह से change हो चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर अप्लाई हो चुका है। ये कॉल का आ गया, ये मैसेज का आ गया, ये देख सकते हैं जो डिफ़ॉल्ट्स ऐप्स हैं जो उसमें ये ऑटोमेटिकली अप्लाई हो चुका है। Camera, message, gallery, clock, contact, setting, आप क्या देख सकते हैं ये change हो चुकी हैं। और जो जो ऐप्स को ये कर, कर सकता था इसने पूरी ऐप्स को मॉडिफाई कर दिया है, या बोल सकते हैं उसका डिज़ाइन को या स्टाइल को change कर दिया। आप देखेंगे जो एक्सटर्नल जो मैंने डाउनलोड करी है वो नहीं होंगी, जो नॉर्मल जो samsung की तरफ से आती हैं वो पूरी तरह से यहाँ पर change हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं पूरी change हो चुकी है। और आप और change करना चाहें तो वापस आपको जाना है ऐसा इसी में। यहाँ जाने के बाद आपको दूसरी कोई सी थीम देखनी है जो आपको और अच्छी लग रही है, जो आपको अच्छी लगी आप देख लीजिए इसमें, उसको कर लेना है सिंपली इनेबल। तो यहाँ बहुत सारे मिलेंगे आपको, जितनी ज़्यादा आप सब उसको सफरिंग करेंगे तो आपको बिल्कुल तरह तरह के यहाँ पर मिलने वाले हैं। लाइक मैं आप यहाँ पर एक और कोई सा देख लेता हूँ, ये वाला आप देख सकते हैं, ये वाला भी अच्छा लग रहा है। इसको मेरे को जो अच्छा लगा आप यहाँ पर खोल के देख लीजिए। ओपन करने के बाद आपको कर लेना फिर वापस डाउनलोड। ये ज़्यादा एमबी के होते नहीं है, most to most one two M B या थ्री एम बी के होंगे। देखिए ये वाला भी बहुत कम एम बी का था। सिंपली आपको कर लेना है इसको डाउनलोड, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत ही ईजिली ये अप्लाई हो जाएगा। बट यह है कि कुछ कुछ ऐप्स के ये change नहीं, नहीं कर पाएगा जो एक्सटर्नल डाउनलोड होती है, या बोल सकें जो आपने प्ले स्टोर से या और कहीं से डाउनलोड करके रखी है, उन आइकन को ये change नहीं करेगा। ये देख सकते हैं ये भी पूरी तरह से change हो गए हैं आइकन, ये थोड़े अजीब गजीब सी हो रहे हैं, आप देख रहे हैं डाउनलोड change हो गया है। इसके बाद भी अगर आप चाहते हैं और change करना तो आप इजीली change कर पाएंगे। और अगर आपने देखना है आपने कौन-कौन से डाउनलोड करके रखे हैं तो आपको यहाँ जाना है ऑल पे, यहाँ सॉरी यहाँ पर आपको फ़िल्टर मिल जाएगा ऑल और फ्री का। आप जैसे फ्री पे करेंगे तो सिर्फ फ्री वाले ही दिखाएगा आपको और पेड वाली नहीं दिखाएगा। यहाँ फीचर्स में जाके ये ऑप्शन आपको नहीं मिलता, ये सिर्फ टॉप में ही आपको मिलेगा। तो यहाँ से आप इसको मॉडिफाई कर लीजिएगा। और अगर आपको देखना है कि आपने क्या क्या डाउनलोड करके रखा है, आपको डिलीट करना है, तो यहाँ जाना है आपको माई स्टफ में। माई स्टफ में जाने के बाद आपको जाना है आइकन में। आइकन में देखेंगे आपने जो जो डाउनलोड करे हुए हैं, ये डिफ़ॉल्ट वाला जो कंपनी की तरफ से आता है ये वो है, ये जो अपन ने अभी डाउनलोड करे थे, इनमें से वापस आपको कोई अप्लाई करना है तो यहाँ जाके वापस इसको अप्लाई कर लीजिए और ईजिली यहाँ से अप्लाई हो जाएंगे। और चाहते हैं इसको किसी को डिलीट मारना कि जो अच्छे नहीं लग रहा है, आपको सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा हो गया, मेमोरी घेर रहे हैं, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है, उसको क्लिक करना है एंड then delete पे क्लिक कर देना है, तो वो वहाँ से डिलीट भी हो जाएगा, जिससे आपकी कोई स्पेस भी नहीं भरेगी। तो thank you दोस्तों।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है, Subscribe करना ना भूलें। और मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।